नमस्ते प्रेबच्चों हम आज हसी घोखेई नामक पाड़ के शेश पाग पढ़ेंगे आपको याद है आप क्या क्या पढ़ा है पिछले ख्लस में? हाँ जी हाँ आप पढ़ा है क्या पढ़ा है? रोहन नामक लड़के बिस्तर से नीचे गिर गया यह है रोहन हस कर रही है उसकी हसी क्या हो गया है? हसी घोग गया है इसलिए वह हर कहीं उस हसी को घोज रहे है है ना? इतना ही हम पिछले ख्लस में पढ़ा है तो बाग की आगे देखो देखो अगेला अनिचित रोहन पुस्तक पढ़ रहा था उसने सोचा कहीं उसी में तो नहीं रह गई रोहन पुस्तक पढ़ रहा था हम पहले क्लास में देखा है रोहन क्या पढ़ रहा था? पुस्तक किस तरह का पुस्तक पढ़ रहा था? हाँ चुटकुला नामक पुस्तक पढ़ रहा था उस समय उसने सोचा उस बुस्तग में क्या घो गया है हसी घो गई है बुस्तग पलटने लगा इसलिए वह क्या करने लगा बुस्तग पलटने लगा बुस्तग में क्या है पन्ना है ना पेजस है ना वह क्या कर दिया पलटने लगा पलटने का अर्थ है क्या टर्न ओवर पेज जिसमें उस पन्ने में क्या नहीं थी हसी उस बुस्तग में क्या नहीं थी पर हसी न दिकी पर माने बड़ बड़ दाथ बुक में क्या नहीं देख रहा था हसी दिखाई नहीं देख रहा था अच्छा तो कम्रे से बाहर गई होगी वह क्या करने लेगा उसके बाद कम्रे से ब बाहर गई होगी, वह बागा बागा बाहर गया, वह क्या कर दिया, वह माने रोहें, रोहें, बागा बागा, बागा बागा मने रन करना, तो दाउड ना, दाउड कर कहां आ गया बाहर, वें आउटसाइड, आंगन में भी वह कही न मिली, आंगन माने क्या है, कोट्याड, नहीं मिली हसी नहीं मिली माँ पिदा जी के कमडे में भी नहीं थी माँ और पिदा जी माँ मदर और फादर फादर और मदर के रूम में भी क्या नहीं थी हसी नहीं थी हसी मने लाफ वो किसको गोच रहा है हसी को वो कहां कहां गोजा पुस्टग में गोजा, कम्रे में गोजा, और आंगन में गोजा, मा और पिदा जी के कम्रे में भी गोजा, लेकिन हर कहीं क्या नहीं थे? हसी नहीं थे. यहां देखो आंगर में अम्रूद के पेड़ पर दो तोते कच्छी अम्रूद कुतर रहे थे यहां एक चित्र देखो यहां का चित्र यहां क्या है यहां एक पेड़ है यहां किसका पेड़ है अम्रूद का गौवा का पेड़ है उस पेड में कौन बाइटा है दो तोते बाइट रहे है दो पैरड्स तू पैरड्स सा सिटिंग है तो वह क्या कर रही है यहां देखो आंगन में अम्रूद के पेड पर दो तोते कच्छे अम्रूद कुतर रहे थे कोट्यार में एक पेड है पेड किसका पेड है अम्रूद का गौवा का पेड है उस गावा के पेड में टू पैरड्स सा बाइट रही है वह क्या कर रही है तोते वे अम्रूद कुतर रहे थे वे अंड्राइब अम्रूद कच्छे माने अंड्राइब अंड्राइब अम्रूद क्या कर रहे थी घा रहे थे रोहन रोज तोतों से बातें करता था रोहन डेईली रोजमा ने डेईली क्या करती थी ये तोतों से क्या करते थे बातें टॉकिंग करते थे आज उसे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था लेकिन आज not good day किसको रोहन को उसकी हसी जो गाइब हो गई थी उसकी हसी क्यों दाड़े अच्छा नहीं लगा है डौहन को उसकी हसी तो लाफ तो क्या है अप्रत्यक्ष हो गया है घाय माने अप्रत्यक्ष रोहन ने अपने आप से कहा मा कहा है वे मेरी हसी ज़रूर डून देगी रोहन ने अपने आप से कहा अपने आप माने स्व स्वयं से कहा, मा कहां है, where is my mother, वे मेरी हसी जरूर ढूंद देगी, मेरी हसी, मेरी मा जरूर, of course ही, क्या कर देगी, सर्च कर देगी, उसको विश्वा से, मा तो, उसकी हसी जरूर ही सर्च कर दो दी, ढूंद करना मने सर्च करना, तो बाग हम अगले क्लास में पढ़ेंगे, झाल झाल